हरे कृष्णा। सबको स्वागत है आज के श्रील प्रभुपाद जी का जीवन गाथा का सत्संग कार्यक्रम में। हम श्रील प्रभुपाद जी का नमन करते हुए आज का कार्यक्रम शुरू करेंगे। नमः ओम विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। श्री श्री राधा वृंदावन चंद्र की जय, श्री श्री निताई गौरंग की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, निताई गौर प्रेमानंदे। तो आज के श्रील प्रभुपाद जी के जीवन गाथा का सत्संग कार्यक्रम में हम प्रभुपाद जी के उस समय का लीला श्रवण करेंगे जहाँ पे प्रभुपाद जी अभी अमेरिका देश में एक और नया शहर में आते हैं जिसका नाम है फिलाडेल्फिया। तो अब तक प्रभुपाद जी अमेरिका के एक शहर में थे जिसका नाम था शिकागो। इस तरीके से प्रभुपाद जी ने अमेरिका में बहुत सारे शहरों में Iskcon मंदिरों का उन्होंने शुरुआत किया था। और प्रभुपाद जी जब अमेरिका जाते थे तो हर सेंटर में जाते और वहाँ पे कुछ दिन बिताते ताकि वहाँ पे भक्तों को प्रभुपाद जी का संग मिले और प्रभुपाद जी का आध्यात्मिक विषय, प्रभुपाद जी से आध्यात्मिक विषय जानने को बहुत जो है अवसर मिले। तो आज हम प्रभुपाद जी के फिलाडेल्फिया का कुछ समय का जो है उनका लीला श्रवण का अभी हम उसका सुनेंगे, समझेंगे। तो प्रभुपाद जी फिलाडेल्फिया में जैसे ही वो आते हैं तो फिलाडेल्फिया का, फिलाडेल्फिया जो है अमेरिका का एक शहर है जहाँ पे प्रभुपाद जी बहुत पहले भी आ चुके थे। जैसे प्रभुपाद जी शुरुआत में अमेरिका पधारे थे तो अमेरिका देश के बॉस्टन में प्रभुपाद जी जो है आए थे न्यूयॉर्क बॉस्टन में, और वहाँ पे प्रभुपाद जी के कोई जो जान पहचान आदमी थे उनके यहाँ प्रभुपाद जी एक महीना रुके थे। तो उसी टाइम में प्रभुपाद जी जब न्यूयॉर्क आने से पहले फिलाडेल्फिया आए हुए थे। तो प्रभुपाद जी जब अभी यहाँ पे फिलाडेल्फिया फिलाडेल्फिया में आए हुए हैं, हमेशा इधर पे ऑलरेडी भक्तों ने एक अच्छा मंदिर जो है उन्होंने शुरुआत कर दिया है। तो आते ही एयरपोर्ट में कुछ रिपोर्टर प्रभुपाद जी से बातचीत करते हैं। तो एक लेडी रिपोर्टर पूछती है कि आपकी कृष्ण भावनामृत आंदोलन में है, कुछ लोग ऐसे समझते हैं कि आप स्त्री पुरुष के बीच में अंतर देखते हैं और जातिवादी का जो है आप प्रतिपादन करते हैं, तो इस तरीके का जो प्रतिपादन जो है भक्त शास्त्रों के धार, वैदिक शास्त्रों के आधार पर करते हैं, इसके बारे में मुझे उतना उतना जो है श्योर नहीं हूँ, तो फिर भी आप इसके बारे में क्या बोलना चाहते हैं? तो एक और शिष्य जो है प्रभुपाद जी को समझाते हैं लेडी रिपोर्टर का बातों को कि हमारे आंदोलन के बारे में ये लोग कहते हैं कि हम स्त्री और जो नीग्रो है उनके बीच में हम उनके उन दोनों को जो है हम अलग तरीके से है उनका उनसे व्यवहार करते हैं। तो हाँ, तो प्रभुपाद जी बोलते हैं हम सबको एक ही तरीके से आध्यात्मिक दृष्टिकोण से देखते हैं। एक व्यक्ति भौतिक दृष्टिकोण से वो सेवक रहेगा, एक और हाँ, उसका स्वामी रहेगा, तो इसको हम तो बदल नहीं सकते हैं। तो कोई ऐसे नहीं कि सब लोग स्वामी बन जाएंगे, प्रभु बन जाएंगे और सब लोग सेवक बन जाएंगे, कोई भी सेवक नहीं रहेगा, ऐसे थोड़ी हो सकता है। तो भौतिक तरीके से एक व्यक्ति पिता बनेगा, एक व्यक्ति बेटा बनेगा, एक व्यक्ति मालिक बनेगा, एक व्यक्ति नौकर बनेगा, तो एक पुरुष बनेगा, एक स्त्री बनेगा बनेगी। इस तरीके से ये तो हम रोक नहीं सकते हैं। आध्यात्मिक दृष्टिकोण से हम सब समान हैं। तो <clears throat> वो लेडी रिपोर्टर पूछती है, भौतिक तरीके से जो हो रहा है वो उतना उसको हमें ज्यादा ध्यान नहीं देना है, उतना महत्व नहीं है वो। प्रभुपाद जी बोलते हैं कि वास्तव में भौतिक तरीके से ये अंतर रहेगा, भेदभाव रहेगा। जब हम आध्यात्मिक स्तर पर आ जाते हैं और जब हम आत्मा को, जो भीतर में आत्मा है, है उसका उसको हम देखते हैं ठीक तरीके से, वो समानता से हर जगह पे है, हम देखेंगे कि वो हर जीवात्मा में, हर शरीर में आत्मा है। ये बाहर का जो हम पोशाक पहने हैं, ये शरीर जो है एक तरीके का पोशाक है, इतने सारे स्त्री पुरुष हैं, वो अलग अलग तरीके से अपने आप को, अपने आप का जो है एक एक ड्रेस पहनते हैं। तो हम नहीं बोल सकते कि सब सब लोगों का ड्रेस एक ही है, परंतु ड्रेस के अंदर में जो जीवात्मा है वो सेम है, वो वो सम वो, वो समान है। तो ये भौतिक तरीके का जो भेदभाव हमेशा रहेगा, आध्यात्मिक तरीके से नहीं। तो प्रभुपाद जी हमेशा आध्यात्मिक दृष्टिकोण का जो है बातें बता रहे थे। तो विशेषकर <clears throat> प्रभुपाद जी जब मंदिर आए, वहां पे मंदिर में प्रभुपाद जी ने एक अच्छा प्रवचन दिया भक्तों को संबोधित करते हुए। प्रभुपाद जी बताने लगे कि जीवात्मा जो है वो स्वाभाविक तरीके से आनंद में है।
हाँ, कोई दुख का बात ही नहीं है। जैसे हम Krishna का हाँ, कुछ चित्र देखते हैं कहीं भी, तो हाँ, कितना आनंद में रहते हैं। गोपियां जो है बहुत आनंद में रहते हैं, गोपालक आनंद में रहते हैं, भगवान कृष्ण आनंद में रहते हैं, केवल आनंद ही आनंद है। तो दुख का कहाँ है, दुख का बात कहाँ है? उस उस स्तर पे हमें आना है, तब हम भी जो है आनंद में रह सकते हैं। जैसे ही हम भगवान कृष्ण के साथ, भगवान कृष्ण के संग आ जाते हैं, उनके साथ नर्तन करते हैं, उनके साथ खाना खाते हैं, उनके साथ जो है कुछ भी लीला करते हैं, तो वो ज्ञान जो है हमें शास्त्रों में देते हैं। तो दुख का कहाँ, कहाँ बात है? भगवान कृष्ण के साथ आइए, और भगवान कृष्ण स्वयं आते हैं। इस तरीके से वो वृंदावन में बहुत आनंद से रहते हैं और वो हमें निमंत्रण दे रहे हैं, आइए, सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज, केवल मेरे पास आइए और मैं आपको अवश्य आनंद दूंगा। परंतु हम वहां पे नहीं जा रहे हैं। हाँ, ये भगवान कृष्ण का दोष नहीं है, ये हमारा दोष है। तो जब तक हम उस स्तर पर नहीं आएंगे, ये हमारा गलती है। और हम इसी को जो है सब जगह पे प्रचार कर रहे हैं कि आप कृष्ण भावनामृत को अपनाइए और आनंद से रहिए। ये बात हम हर जगह पे बता रहे हैं। और प्रभुपाद जी बताते हैं कि वास्तव में जब हम ये स्तर पर आ जाते हैं, हाँ, हाँ, तो इसे हमें पंडित बोलते हैं, आध्यात्मिक तरीके से बहुत आगे बढ़ चुके हैं। एक व्यक्ति जो आध्यात्मिक दृष्टिकोण से आगे बढ़ चुका है वो हर चीज को, हर व्यक्ति को समानता से देखता है। विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मण गवि हस्तिनी, हाँ, गवि यानी कि गाय, हस्ती यानी कि हाथी, विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणी गवि हस्तिनी शूनी कुत्ता, शपाक चंडाल, तो सबको समानता से देखता। इस देखने के बाद क्या है, जैसे हम एक विद्वान को बुलाते हैं तो हम बोलेंगे कि आप एक कुत्ते के साथ बैठिए, तो उसको तो अच्छा नहीं लगेगा, बुरा लगेगा, उसे बहुत अपमान लगेगा। परंतु जब कुत्ते के अंदर में हम वही आत्मा देखेंगे जो पंडित के शरीर में है, तो वो समानता है, वो समदर्शन है। यानी कि भौतिक दृष्टिकोण से, भौतिक स्तर पर जो है हम हाँ, एक व्यक्ति को विद्वान बोलते हैं और दूसरे व्यक्ति, दूसरे जो है जीवात्मा को आ, कुत्ते बोलता है, कुत्ते बोलते हैं, परंतु आध्यात्मिक दृष्टिकोण से सब समान है। ये बात प्रभुपाद समझा। तो अगला दिन, हाँ, ये जो समय है हम बात कर रहे हैं जुलाई महीने का ग्यारह तारीख का, हमने अभी ग्यारह तारीख प्रभुपाद जी फिलाडेल्फिया पधारे और बारह तारीख जो है प्रभुपाद जी सुबह मॉर्निंग वॉक में निकलते हैं। तो सुबह का जो ग्यारह तारीख जब प्रभुपाद जी फिलाडेल्फिया आए थे, उसके कुछ हमारे पास चित्र है, आपको दिखाएंगे।
वास्तव में प्रभुपाद जी वहाँ आए थे रथ यात्रा का कार्यक्रम में भाग लेने के लिए। कि प्रभुपाद जी जब एयरपोर्ट में आते हैं तो भक्त उनको कुछ फल देते हैं, प्रभुपाद जी स्वीकार करते हैं। तो प्रभुपाद जी का जो मुखारविंद कितना तेजोमान है देखिए। और भक्त जो है रथ यात्रा के लिए तैयारी कर रहे हैं, उसके बारे में हम आगे समझेंगे। तो हाँ, तो प्रभुपाद जी अभी बारह तारीख का समय है, बारह तारीख बारह जुलाई उन्नीस सौ पचहत्तर में सुबह मॉर्निंग वॉक में जब निकलते हैं तो <clears throat> प्रभुपाद जी बताते हैं कि आजकल का विज्ञान में जो है, विज्ञान कुछ विज्ञानी कुछ चीजों को उन चीजों का निर्णय लेते हैं, अगला आदमी आके उसे बदलते हैं। तो ये विज्ञान नहीं है। हम किस तरीके का निर्णय में आप, आप आ सकेंगे? तो एक शिष्य बताते हैं, हाँ, बहुत सारे जो चीजें बहुत सारे नियमों के अधीन में काम कर रहे हैं। हाँ, प्रभुपाद जी बोलते हैं हाँ वो तो ठीक है, हाँ, जैसे बहुत सारे लोग मर रहे हैं, हम देख रहे हैं, तो हमारा चुनौती आपके लिए यही है कि आपने ऐसा आदमी नहीं देखा कि वो जो मरा नहीं है, इसके बारे में आपके पास कोई उत्तर नहीं है। तो वो शिष्य बताते हैं, हाँ प्रभुपाद जी उदाहरण के तौर पर, हाँ ये जो गतिविधियों का जो बहुत सारे नियम है, न्यूटन के जो बहुत सारे नियम उन्होंने नियम बनाया किस तरीके के चलन वलन होता है वस्तुओं का, लॉस ऑफ मोशन बोलते हैं उसको। तो उस नियम के अनुसार, उस तत्व के अनुसार वो जो है बहुत सारे रॉकेट्स को वो आसमान में छोड़ रहे हैं और बहुत सारा जो गणित के सूत्र वो इस्तेमाल करते हैं और बहुत निर्दिष्ट बहुत अच्छे तरीके से उसका इस्तेमाल होकर वो उसका ठीक तरीके का उपयोग हो रहा है। तो इस शिष्य का बोलना यही था कि वास्तव में बहुत सारे नियम नियमों का जो है आविष्कार विज्ञानियों ने कर लिया। तो प्रभुपाद जी बोलते हैं वो तो ठीक है, कभी कभी आपने जो रॉकेट छोड़ा है वो ठीक से जाता भी नहीं। तो ये शिष्य बोलने लगते हैं कि वो वो विज्ञानी सोचते हैं कि उनका स्वयं का बहुत सारा प्रयत्न के माध्यम से उन्होंने ये सब कुछ कर पाए हैं। हाँ, तो प्रभुपाद जी बोलते हैं वास्तव में उनका जो प्रयत्न है वो सीमित है, हम किस तरीके से एक निर्णय पर आ सकेंगे। तो प्रभुपाद जी बोलते, तो ये शिष्य बोलते हैं प्रभुपाद जी ये जो आरोह पंथ जो है, आरोह पद्धति जो है, जैसे विज्ञानी अपने आप से ज्ञान प्राप्त करने का कोशिश में लगे हुए हैं, तो ये कुछ हद तक सत्य लग रहा है हमको। प्रभुपाद जी बोलते हैं हाँ कुछ हद तक ठीक है, परंतु वो वास, वो तो निर्णायक नहीं है, हाँ, वो अंत नहीं है। तो शिष्य बोलते हैं परंतु जो भक्त हाँ, भक्त को जो है कोई आरोह पंथ के जो है माध्यम से वो तो उसको स्वीकार नहीं करेगा, क्योंकि उसको अवरोह पंथ, यानी भगवान कृष्ण से ज्ञान आ रहा है, तो हम अवरोह पंथ का पालन करते हैं। प्रभुपाद जी बोलते हैं हाँ, अवरोह पंथ ही हमेशा ठीक रहेगा, ये सबसे आसान तरीका है। भगवान कृष्ण बोलते हैं मैं मृत्यु के रूप में आता हूं और सब कुछ मैं ले लेता हूं। तो हमें इतना तो पता होना है कि कोई भी व्यक्ति अमर नहीं है, हर व्यक्ति को एक दिन मरना है, ये हमारा निर्णय है। हाँ, तो एक और शिष्य बोलते हैं हाँ प्रभुपाद जी आपने बोला ये वास्तव में इसका कुछ परीक्षा लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भगवान स्वयं बोल रहे हैं, हाँ, क्योंकि ये हमें अपने तरीके से जानने का कोई अवसर ही नहीं होता। तो प्रभुपाद जी बोलते हैं नहीं, हमें कुछ अपने तरीके से कुछ जानने का आवश्यकता नहीं है, आवश्यकता नहीं है। हाँ, हमें केवल भगवान कृष्ण को जो है उनका वाणी को श्रवण करना है और यही हमारा जीवन का सार्थकता है, परिपूर्णता है। तो ये हमारा तर्क है। तो प्रभुपाद जी फिर से बोलने लगते हैं, वास्तव में एक और शिष्य बीच में पूछते हैं कि प्रभुपाद जी कभी कभी आप बोल रहे थे कि जैसे ही ये सब चीजों को हम उसका भावना उसका जो है हम महसूस कर सकते हैं, ये हमारा जो है आधार है, ये हमारा सबूत है। तो प्रभुपाद जी बोलते हैं नहीं नहीं, हाँ, कभी कभी तुम जो है हम अलग अलग तरीके का जो भावनाएं हैं उसका अनुभव करते हैं क्योंकि हम परिपूर्ण नहीं है। ये अच्छा जो है वाद विवाद नहीं है। हमारा जो वाद विवाद यही है कि जब एक अधिकृत व्यक्तित्व से ज्ञान आ रहा है इसलिए वो परिपूर्ण है, और उस ज्ञान को हम है वास्तव में हम उस ज्ञान को हम पूर्व परंपरा में स्वीकार करते हैं। तो ये हमारा पद्धति है। एवं परंपरा प्राप्तम इमं राजर्षयो विदुः। राजर्षि, बड़े बड़े राजर्षि जो हैं वो इस तरीके से उसे स्वीकार करते हैं। जैसे अर्जुन, हाँ, अर्जुन हाँ, भगवान को स्वीकार करके बोलते हैं कि आप परब्रह्म हैं, और अगले ही लाइन में अर्जुन बोलते हैं ऐसे नहीं कि ये मैं स्वयं बोल रहा हूँ, बड़े बड़े जो व्यक्तिगण हैं, बड़े बड़े जो बड़े बड़े जो साधु संत हैं, जैसे व्यासदेव है, नारद है, असित है, ये सब लोगों ने इसे स्वीकार किया है। तो वास्तव में प्रभुपाद जी इस वार्तालाप में ये बताना चाहते थे कि हम जो ज्ञान लेते हैं हमें परंपरागत ज्ञान लेना है, गुरु परंपरा के माध्यम से जो भगवान कृष्ण से जो ज्ञान आ रहा है उसे हमें स्वीकार करना। तो उसी दिन जो है प्रभुपाद जी सुबह भागवत का प्रवचन दे रहे थे। तो भागवत प्रवचन में काफी सारे अच्छे जो विषय प्रभुपाद जी बता रहे थे, तो उस श्लोक में वास्तव में अजामिल का जो वृत्तांत चल रहा था, उसका जो प्रसंग का जो वर्णन चल रहा था, तो हाँ अजामिल का अंतिम स्थिति आ गया था कि वो उसको मृत्यु प्राप्त करने का समय आ गया था। तो आ, उस जो है चर्चा में एक संस्कृत शब्द का जो है उल्लेख प्रभुपाद जी करते हुए बोलते हैं वर्तमान। तो हर व्यक्ति एक तरीके का परिस्थिति में अभी जीवन चला रहा है, तो ये भौतिक जीवन है। तो हम एक तरीके का चेतना में है, आप एक तरीके की चेतना में हैं, हर व्यक्ति एक एक तरीके का अपना भावना में अपना जीवन चला रहा है। हाँ, प्रकृति के गुणों के आधार पर हम अलग अलग तरीके के जो है विचारधारा में, अलग अलग तरीके के जो चेतनाओं में हम अपना जीवन चला रहे हैं। तो इसको बोलते हैं भौतिक जीवन। हम सब इधर बैठे हुए हैं, हाँ, हम हर व्यक्ति का अलग अलग तरीके का अपना चेतना है। हमारा व्यक्ति, हमारा जो चेतना है ज्यादातर जो है वो इंद्रिय तृप्ति का होता है। भौतिक जीवन यानी कि हर व्यक्ति इस तरीके का योजना बना रहा है कि मुझे इस तरीके से जीवन चलाना चलाना है, मुझे इस तरीके से पैसा कमाना है, मुझे इस तरीके से भोग करना है। तो हर व्यक्ति का अपना ही एक कार्यक्रम है। जैसे भगवान गीता में बोलते हैं समारंभ। तो अजामिला का एक अपना ही कार्यक्रम था। क्या कार्यक्रम था उसका? हाँ, वो अपने छोटे जो लड़के था लड़का था उसके प्रति बहुत उसका आकर्षण था और पूरा ध्यान उसका उस अपने बच्चे पर था। एक बच्चा किस तरीके से चल रहा है, किस तरीके से खा रहा है, किस तरीके से बात कर रहा है, किस तरीके से वो, इस तरीके से वो हमेशा बच्चे को बुला रहा था, बच्चे को खिला रहा था। तो पूरा उसका मन जो है इस बच्चे के बारे में ही पूर्ण पूर्ण तरीके से मग्न था। इसे हमने पिछले श्लोक में बात किया है। प्रभुपाद जी बोलते हैं भुंजान प्रतिभम खादन बालकम स्नेह यंत्रितः भोजयन पायम मूढ़ो न वे, वेदागतम अंधकम। इस तरीके का जो चेतना में न केवल अजामिल, हर व्यक्ति इस तरीके का चेतना में हमेशा मग्न रहता है। हाँ, तो इस तरीके का चेतना क्यों आ गया? क्योंकि स्नेह यंत्रित, बहुत सारा स्नेह आकर्षण हो गया है, बहुत सारा जो प्रेम हो गया है अपने बच्चे के प्रति। हाँ, तो इस तरीके का स्नेह का एक यंत्र हाँ, उस उस पर हो गया है। तो हर व्यक्ति इस तरीके का स्नेह का यंत्र से बाधित हो जाता है। ये शरीर भी एक तरीके का यंत्र है और प्रकृति इस यंत्र को चला रही चला रही है और ये जो इसका इसका जो निर्देशन है स्वयं भगवान इसको देते हैं। हमें एक तरीके का आनंद लेने का इच्छा था तो भगवान हमें एक तरीके का शरीर उन्होंने दिया, यंत्र दिया है। जैसे <clears throat> अलग अलग तरीके का एक कार हम देखते हैं। कुछ व्यक्ति जो है बक कार, एक बुइक कार, यानी कि एक एक तरीके का मॉडल है बुइक कार, कोई चेवरोलेट, कोई फोर्ड, इस तरीके का अलग अलग कार का मॉडल होते हैं। ठीक उसी प्रकार हमारा शरीर भी एक तरीके का यंत्र है।
हाँ, कोई व्यक्ति फोर्ड चलाता है, कोई व्यक्ति चेवरोलेट चलाता है, कोई व्यक्ति बुइक चलाता है। इस तरीके से भगवान हमें अलग अलग मौका देते हैं, अलग अलग अवसर देते हैं कि हमें हाँ, एक एक कार कार या शरीर यंत्र दे देते हैं, हाँ, और हम इस तरीके इस तरीके का शरीर लेकर इसे भोग करें बोल के। ये हमारा भौतिक स्थिति है। ईश्वर सर्वभूतानां हृद्देशे अर्जुन तिष्ठति। और हम ये सब चीजें भूल जाते हैं। शरीर बदलते ही हम सब ये सब चीजें भूल जाते हैं। हमने क्या इच्छा किया था, क्यों हमें इस तरीके का शरीर मिला है। परंतु भगवान कृष्ण हमारे हृदय में बैठकर हाँ, जो है वो उनको सब कुछ याद है, वो हमें याद दिलाते रहते थे, याद दिलाते रहते हैं। ये था माम प्रपद्यन्ते, हमें इस तरीके का शरीर चाहिए था, इस तरीके का शरीर मुझे लेकर जो है भोग करने का इच्छा था। भगवान इतना जो है दयालु है। हाँ, एक व्यक्ति को जो है एक इस तरीके का खाने का इच्छा है, जैसे एक सुअर का शरीर में क्या होता है, वो मल भी खाता है, तो उस तरीके का शरीर चाहिए तो भगवान वो शरीर भी देते हैं। और हमें शरीर चाहिए कि हम भगवान कृष्ण के साथ हाँ, उनके रास नृत्य में भाग ले, भगवान वो शरीर देंगे। तो हमें हम पर निर्भर है हमें किस कौन से तरीके का शरीर हमें चाहिए। हम भगवान कृष्ण के साथ रास नृत्य में भाग लेने का शरीर चाहिए, हाँ भगवान के साथ बात करने का शरीर चाहिए, उनके साथ खेलने का कूदने का शरीर चाहिए, तो हमें भगवान शरीर देंगे। और नहीं तो आपको एक ऐसा शरीर जो मल मूत्र खाने का शरीर चाहिए तो वो शरीर भी भगवान देते हैं। तो हम इस तरीके से बद्ध जीवन में हमारा जीवन चला रहे हैं और हमारा वास्तव जो हमारा संबंध है भगवान कृष्ण का, आदि पुरुष है, उनके साथ हमारा संबंध भी हाँ, जो है अलग हो गया है। और वास्तव में भगवान के अंश हैं और ये बात हम भूल गए हैं। हम सोच रहे हैं कि हम एक देश का, अमेरिका देश का, भारत देश का हम भाग हैं सोच रहे हैं। ये हमारा सबसे बड़ा भ्रम है। तो कोई व्यक्ति अपने देश के बारे में ज्यादा उसका आसक्ति होता है, कुछ व्यक्ति अपने समाज के, अपने परिवार के प्रति बहुत आसक्त हो जाते हैं। तो इस तरीके से हमने बहुत सारे चीजों को हमने बना लिया अपना ड्यूटी समझकर। इसलिए शास्त्र क्या बोलते हैं, इन मूर्खों को पता नहीं कि हमारा वास्तव हाँ जो है स्वार्थ गति क्या है। नते विदु स्वार्थ गतिम ही विष्णु दुराशया। उसका इतना जो है उसने आशा रखा है, है जो कभी भी वो पूरा नहीं हो सकता। तो वास्तव में वो मूर्ख है, दुग्ध है। तो हम इस भौतिक संसार में बहुत सारी चीजों को इस तरीके से जो है उसे संभालना चाहते हैं कि वो हम आनंद से रहें, परंतु ये मूर्ख को पता नहीं है कितने भी हम इस भौतिक संसार में इतना अच्छा जो है हमने व्यवस्था किया हो, वहां पे आनंद का बात ही नहीं। तो ये सबसे बड़ा मूर्खता है। भगवान गीता में स्वयं बोलते हैं, दुखालयम अशाश्वतम, हाँ, ये भौतिक संसार जो है, जो हमारा शरीर बदल रहा है, ये खाली है। मुझे शरीर क्यों बदलना है? ये शरीर जो है हमारा शाश्वत क्यों नहीं है? न हन्यमाने हन्य न हन्यते हन्यमाने शरीर। तो ये सब जो है विषय भगवान गीता में हमें समझाते हैं। इसका शिक्षा जो है हमें देख लेना है। और भगवान स्वयं ये बात हम बता बता रहे हैं, भगवान पुरुषोत्तम है तो वो हमें ज्ञान दे रहे हैं। तो हम नतदुष्ट हैं, हम दौर्भाग्य वाली, हम दौर्भाग्यशाली हैं, तो हम इस ज्ञान को लेते नहीं हैं। हम अपना ही कुछ विचार कर लेते हैं, हम सोच लेते हैं और अपना कल्पना कर लेते हैं और अपने ही कुछ कुछ विचार बना लेते हैं। तो ये इसको बोलते हैं दुराशय। हम सोच रहे हैं कि हम इस तरीके से आनंद में रहेंगे, हम इस तरीके से आनंद में रहेंगे, कुछ भी संभव नहीं। हाँ, जब तक भगवत धाम नहीं जाएंगे तब तक हम आनंद का प्राप्ति नहीं होगा। जैसे एक पागल लड़का अपने पिताजी को छोड़ दिया है, पिताजी तो बहुत बड़ा अमीर आदमी है, हाँ, सब कुछ है उसके पास, फिर भी वो लड़का हिप्पी बन गया है। तो ठीक उसी प्रकार हम अपने पिताजी भगवान कृष्ण को छोड़ दिया है और <clears throat> हम भगवान के साथ बहुत आनंददायक जीवन बिता सकते हैं, कुछ चिंता बिना चिंता के, कुछ बिना चिंता के, बिना कुछ you know सोच सोच के कि हमें पैसा कमाना है। परंतु हम इस भौतिक संसार में जीवन चलाने का ऐसे हमने बना लिया है अपना जो बात, इसलिए भगवान हमें बोलते हैं मूढ़ा, यानी कि गधा बन गए हैं। तो हमारा वास्तव जो स्वार्थ गति हमें पता नहीं है और हम दुराशय यानी कि हम इस तरीके से आनंद लेंगे, इस तरीके से आनंद लेंगे, उस तरीके से आनंद लेंगे, इस तरीके से हमारा बहुत सारा योजना बना रहे हैं। तो इसको, इस ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं मूढ़ा। वास्तव में आनंद क्या है लोगों को पता नहीं है, और एक दूसरा तीसरा इस तरीके का अपना जीवन बदल रहे हैं, इस तरीके से मैं आनंद लूंगा। इसे शास्त्रों में बोलते हैं, गधे का उदाहरण देते हैं। ये जो धोबी है गधे के ऊपर बड़ा बड़ा जो है बोझ लगाता है और गधे को कुछ थोड़ा सा घास दे देता है, ताकि वो गधा आगे जो है घास देख देख कर खा खा कर आगे बढ़ता जाता है। हाँ? और गधा क्या सोचता है कि वो आगे और मुझे घास मिलने वाला है, और घास मिलने वाला है, और आगे चलूंगा। तो गधे का जो ये बात है, क्योंकि हाँ, हाँ, तो आ, उसको गधे को पता नहीं कि घास इतना सारा ढेर सारा है हर जगह पे, हर जगह मौजूद है, वो सब हमें आनंद से मिल सकता है, परंतु फिर भी वो थोड़ा सा घास के लिए धोबी का इतना बड़ा कार्य करता रहता है, तो बोझ उठा रहता है, उठाता रहता है। तो ठीक उसी प्रकार प्रभुपाद जी बोलते हैं, हम करोड़ों करोड़ों साल भी जो है इस भौतिक संसार में आनंद रहने आनंद से रहने का जो कोशिश करेंगे, हम आनंद से नहीं रह पाएंगे। तो हमें गुरु से, भगवान गुरु के भगवान के जो प्रतिनिधि होते हैं गुरु से हम उनका उनका ज्ञान लेना है और गुरु का आराधना करना है। ओम अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः।
तो <clears throat> वास्तव में हमारा जीवन का जो समय है, हाँ, हमें इस भौतिक संसार का जो समस्याएं हैं, विशेषकर हाँ, बार बार जन्म लेना, बार बार मृत्यु प्राप्त होना, इस समस्या का समाधान निकालने के लिए करना है समय का उपयोग। हाँ, और अन्यथा हमें हमारा समय को बर्बाद नहीं करना है। तो जब तक हम एक आ, आ, जो है सदगुरु के पास नहीं जाएंगे, जैसे शास्त्र बोलते हैं तद विज्ञानार्थम, जीवन का वास्तव समस्या का समाधान निकालना है तो हमें Krishna भावनामृत बनना है, हमें भगवत धाम जाना है तो हमें गुरु के पास जाना है। गुरु कौन होते हैं? हाँ, तो गुरु के बारे में शास्त्र में बताते हैं, गुरु अपने मन में कुछ विचार जो है उसका उत्पादन नहीं करते हैं। हाँ, ऐसे करो ऐसे करो, मुझे कुछ पैसा दो, आप आनंद से रहोगे, ऐसे गुरु नहीं बोलते हैं। हाँ, तो वास्तव में गुरु जो साक्षात भगवान हमें बता रहे हैं उसी वाक्य को हमें समझाते हैं। तो हर दिन जैसे हम गुरु पूजा में गाते हैं, गुरु मुख पद्मा वाक्य चित्ते ते कोरिया ऐक्या और न कोरी हो माने आशा। तो हम एक सदगुरु को स्वीकार करते हैं और जो सदगुरु आदेश देते हैं उसे हम जीवन में निभाते हैं, तो हमारा जीवन सार्थक हो जाता है। और ना कोरी हो माने आशा, और कुछ अच्छा इच्छा हम मांगते नहीं हैं। तो हमें हम हर दिन इस विषय को, इस जो है गाने को, इस कीर्तन को गाते हैं। गुरु मुखा पद्मा वाक्य चित्ते कोरिया ऐक्य। चित्त यानी कि हमारा चेतना है ना, हमारा हृदय। केवल हम गुरु जो बोलते हैं उसी का जो है हमारा चित्त में वही जो विचार रहना है। चित्त चित्ते थे कोरिया ऐक्य अरना कोरी हो माना है ना। तो जिसे प्रभुपाद जी अपने बारे में बताते हैं बहुत नम्रता से, जितना बहुत हमने अपने जो गुरु महाराज के आदेश पर ये आंदोलन शुरू किया हमने, और इतना जो है अभी ये आंदोलन बड़ा हो गया है, सब मेरे गुरु का कृपा है। व्यक्तिगत तरीके से मेरा कुछ सामर्थ्य नहीं है, केवल मैंने गुरु का वाक्य को अपने मन में रखा और उसको अपने जीवन का ध्येय समझा, और इस तरीके से गुरु मुख पद्म वाक्य चिते ते करिया क्या, हाँ, मैंने केवल उनके आदेशों का पालन करने में पूरा अपना जीवन समर्पण कर दिया। मैंने कुछ जो है, है उसमें घटाया बढ़ाया कुछ नहीं, गुरु ने जो बताया उसको मैंने बहुत श्रद्धापूर्वक उसे निभाने की कोशिश किया बस। तो बस जो जो यशस मिला है, जो जो सार्थकता मिला है, वो केवल गुरु के ही कृपा से मिला है। तो आ, मैं जो है बहुत बुद्धिमान हूँ, गुरु से आ, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, ये जो है ये विचार आने पर हमारा जीवन खत्म हो जाता है, हमारा आध्यात्मिक जीवन खत्म हो जाता है। तो इसलिए गुरु का आदेश अनुसरण करना बहुत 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 जो है हमें आवश्यक है। प्रभुपाद जी से देखिए प्रभुपाद जी कितना बढ़िया जो है विचार विचार भक्तों को समझा रहे थे। और उसी दिन जो है रथ यात्रा का कार्यक्रम आयोजन हुआ था फिलाडेल्फिया में। काफी सारे अच्छे जो है आ, आ, हमारे पास आ, उसका पिक्चर्स हैं, आपको दिखाते हैं। देखिए भक्त इधर पे भगवान जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा मैया को जो है एक एक करके लेके आ रहे हैं मंदिर के अंदर से और एक आसन पर विराजमान कर रहे हैं। और प्रभुपाद जी रथ यात्रा में आते हैं और प्रभुपाद जी रथ यात्रा का रथ में विराजमान हो जाते हैं। उनके लिए आसन तैयार है। और यहाँ पे जगन्नाथ जी रथ रथ से जो है हम देख रहे हैं, उनका दर्शन कर रहे हैं। और <clears throat> देखिए रथ थोड़ा इतना अच्छा सजा हुआ है पूरे भगवान जगन्नाथ, उनके बड़े भाई बलभद्र और उनके बहन जो सुभद्रा इस पर विराजमान होंगे। और देखिए विराजमान हो गए हैं, उनका दर्शन कर सकेंगे आप। देखिए पाश्चात्य राष्ट्रों में प्रभुपाद जी ने इस तरीके से अलग अलग शहरों में रथ यात्रा का आयोजन किया था। प्रभुपाद जी रथ रथ के रथ पर आसन आसन ले लिया उन्होंने और वहां से जो है प्रभुपाद जी देख रहे हैं, कीर्तन कर रहे हैं और रथ जो चल रही है, देख रहे हैं कितने सारा भक्त रथ के साथ जो है चल रहे हैं रथ को खींच के, और प्रभुपाद जी रथ से जो है बहुत अच्छा बढ़िया कीर्तन कर रहे हैं। देखिए कितने सारे लोग ऊपर में जगन्नाथ जी है और नीचे प्रभुपाद जी। तो इस तरीके से प्रभुपाद जी जगन्नाथ का रथ यात्रा में भाग ले रहे थे। और उसी दौरान प्रभुपाद जी वहां पे रथा समाप्त होने पर, रथ यात्रा समाप्त होने पर एक छोटा सा प्रवचन प्रभुपाद जी ने दिया। तो उस प्रवचन का एक छोटा सा वीडियो क्लिप हमारे पास है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा होस्ट को कि वो वीडियो प्ले करें जहाँ पे रथ यात्रा का संबोधन है, तीन मिनट का। होस्ट।
तो प्रभुपाद जी इसी विषय, इसी बीच में वहाँ पे प्रभुपाद जी रथ यात्रा का आयोजन समाप्त होने पर कुछ संबोधन करते हैं और उसका भी एक छोटा सा वीडियो है, हम आपको दिखाएंगे। वो वीडियो क्लिक कीजिए, रथ यात्रा का, प्रभुपाद जी का संबोधन करने का दूसरा वीडियो। हरे कृष्णा।
I first came in New York. Then in 1966, this uh, society was regularly registered in New York, and from 1967, this movement is regularly going on in America, Europe, Canada, and uh, south of Pacific Ocean, Australia, and throughout the whole world. So, I may inform you little about this movement, Krishna consciousness. Krishna, this word means all attractive. Krishna is attractive to every living entities. Uh, not only human being, even the animals, birds, bees, trees, flowers, fruits, water. That is the picture of Vrindavan.
This is material world. We have no experience of the spiritual world, but we can get a glimpse idea what is spirit and what is matter. Uh, just try to understand the difference between a living man and a dead body. The dead body means as soon as the living force within the body is gone, then it is dead matter, useless. And so long the living force is there, the body is very important. So as we experience in this body, there is something as dead matter and something as living force. Similarly, there are two worlds, the material world and the spiritual world. We living entities, every one of us, we belong to the spiritual world. Uh, we do not belong to the material world. Somewhere or other, we are now in contact with this material world and material body, and the business is that although we are eternal living force, on account of our contact with this material body, we have to take four tribulations: birth, death, disease and old age.
तो यहाँ पे प्रभुपाद जी सबको संबोधित करते हुए बोलते हैं, वास्तव में मेरा जो आध्यात्मिक कृष्ण भावना आंदोलन शुरुआत हुआ था जब मैं आ, अमेरिका में आया था उन्नीस सौ चौसठ में, 1965 में, और 1966 में जब सोसाइटी का रजिस्ट्रेशन हुआ न्यूयॉर्क में, तब से शुरुआत हुआ। और उसके बाद 1967 से अमेरिका में, यूरोप में, कनाडा में, वो ऑस्ट्रेलिया में, पूरा दुनिया में ये मूवमेंट हर जगह से प्रचारित हो रहा है, प्रचलित हो रहा है। तो प्रभुपाद जी का यही बोलना था कि वास्तव में कृष्ण भावनामृत आंदोलन में हम भगवान कृष्ण जो सर्वाकर्षणीय है, जो सभी जीवात्माओं के पिता हैं, उनका जैसे जानवर हो, पेड़ हो, पक्षी हो, पंछी हो, सब जो है वृंदावन में उनके प्रति आकर्षित हो जाते हैं। वास्तव में ये आध्यात्मिक लोक का एक चित्रण है, वर्णन है। तो प्रभुपाद जी समझाते हैं कि वास्तव में जीवंत शरीर और मृत शरीर के अंतर क्या है। जीवन शरीर में वो आत्मा है जो वास्तव में भगवान का अंश है। जैसे ये आत्मा शरीर से निकल जाता है तो ये आत्मा, ये शरीर है जो है वो मृत शरीर हो जाता है, तो वो भौतिक चीज बन जाता है। तो ठीक उसी प्रकार प्रभुपाद जी बोलते हैं दो तरीके के प्रकृति है, दो तरीके के जो है जगत है, आध्यात्मिक लोक और भौतिक लोक। तो हम इस भौतिक संसार में आकर बद्ध जीवन का जीवन चला रहे हैं। हमें आध्यात्मिक लोक जाना है क्योंकि हम आध्यात्मिक लोक के लोक लोक के हैं, वहां पे जो है हमारा वास्तव स्थान है। तो इस भौतिक लोक में आकर हम जन्म मृत्यु चक्कर में आके फंस गए हैं, अलग अलग शरीर ले रहे हैं। तो भगवान हमें इस शरीर प्रकृति के माध्यम से दे रहे हैं और हम इस तरीके से भ्रमण कर रहे हैं इस पूरा संसार में। तो इस तरीके से प्रभुपाद जी बताते हैं कि हम जिस प्रकार का इच्छा रखते हैं उस प्रकार का जो है सुविधाएं भगवान हमें दे रहे हैं। भगवान बहुत दयालु है, जो जो हम इच्छा रखते हैं उसे पूरा कर रहे हैं भगवान। फिर भी ये भौतिक तरीके का जीवन हमें सुखदायक नहीं है, हमें इससे बाहर निकलना है। इस भौतिक संसार के जो चौरासी लोक योनियों के जो है उसके भीतर से हम गुजर रहे हैं, उससे बाहर निकलना है। तो यह हमारा मनुष्य जीवन का उद्देश्य है। इस तरीके से प्रभुपाद जी मनुष्य जीवन में हमें भगवत भक्ति करके, बहुत आसान तरीका क्या है भगवत भक्ति करने का इस कलयुग में, केवल भगवान का पुण्य नाम का जप करना है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। जैसे ही हरे कृष्णा मंत्र का जप करेंगे, सब कुछ अपने आप भगवान हमें प्रकट कर देंगे, गोचर कर देंगे। इस तरीके से प्रभुपाद जी बोलते हैं हम मनुष्य जीवन में ये सब कुछ करने का हमारा सुविधा है। हम ना केवल यहाँ पे, पूरा दुनिया में, अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, यूरोप में, एशिया में, हर जगह पे ये जो तत्व ज्ञान हम दे रहे हैं और बहुत सारे लोग, युवा लोग इसमें भाग ले रहे हैं, शामिल हो रहे हैं। केवल हम चाहते हैं कि आप हरे कृष्णा मंत्र में मंत्र को जप करें, इसमें कोई पैसा नहीं लगता है। जैसे रथ यात्रा में आपने देखा, हाँ, केवल हम हरे कृष्णा ही जप कर रहे हैं और कुछ नहीं है। इतने सारे हजारों हजारों लोग हमारा पीछा कर रहे हैं, हमारा साथ में कीर्तन कर रहे हैं। तो <clears throat> हाँ, केवल हम हरे कृष्णा मंत्र का जप करना है बस। गोलोकेरा प्रेम धन हरि नाम संकीर्तन। हमारे आचार्य बताते हैं नरोत्तम दास ठाकुर कि ये हरे कृष्ण मंत्र, हरे कृष्ण आंदोलन जो है ये साधारण भौतिक चीज नहीं है, ये केवल आध्यात्मिक लोक से जो है इसका अवतरित अवतार हुआ है। जैसे हम 24 घंटे भी भगवान का नाम लेंगे तो हमें कुछ आ, उसका आ, थकावट नहीं होगा, है ना। तो हम 24 घंटे जप करेंगे, कीर्तन करेंगे, क्योंकि ये आध्यात्मिक लोक से इसका आविर्भाव हुआ है। जैसे हम भौतिक शब्द को एक रेडियो टेलीविजन के माध्यम से उसका ग्रहण कर सकते हैं दूर दूर पे भी, ठीक उसी प्रकार जैसे ही एक एक जो यंत्र है जिसके माध्यम से आध्यात्मिक लोक का जो है जो शब्द को हम उसे ग्रहण कर सकते हैं, उसे स्वीकार कर सकते हैं। और वो वो जो शब्द क्या है? हरे कृष्णा मंत्र। तो इसलिए <clears throat> हमें हरे कृष्णा मंत्र जप करने में हमारा पूरा समय हमें बताना है। तो यही हमारा आपसे निवेदन है, हम हाथ जोड़ के आपसे प्रार्थना करते हैं, ये कीजिए। और विशेषकर प्रभुपाद जी उस रथ यात्रा महोत्सव का महत्व बताया उन्होंने कि वास्तव में ये रथ यात्रा <clears throat> महोत्सव ऐसा है कि भगवान कृष्ण पाले हैं और उनका उनका जन्म और उनका बड़ा होने का जो बात है वृंदावन में हुआ था। वृंदावन वासी उनसे बहुत ही ज्यादा प्रेम में, प्रेम के लगाव में थे। हैं, तो <clears throat> जब भगवान मथुरा, वृंदावन छोड़कर मथुरा चले गए, मथुरा से द्वारका आ गए, तो बहुत सालों तक भगवान फिर से वृंदावन नहीं लौटे। तो वृंदावन वासी उसका प्रतीक्षा, उनका प्रतीक्षा कर रहे थे। तो एक दिन जब भगवान और अपने पूरे परिवार के साथ, हाँ, अपने बड़े भाई बलभद्र और अपने बहन सुभद्रा और सभी रानियों के साथ कुरुक्षेत्र आए थे, हाँ, कुछ कार्यक्रम में भाग लेने के लिए, वो उस मौके का जो है वहाँ पे कुछ सूर्य ग्रहण का बहुत बड़ा आयोजन हो रहा था, सूर्य ग्रहण का जो तिथि था। तो वृंदावन वासी को जब पता चला कि भगवान स्वयं आए हैं इधर, हाँ, ये पांच हजार साल पूर्व का बात है, तो वो भी जो है वृंदावन से निकल पड़े भगवान से मिलने के लिए। और <clears throat> हाँ, इस तरीके से हाँ, जब भगवान वृंदावन वासी वहां पे आ गए, विशेषकर श्रीमती राधा रानी भगवान से प्रार्थना करने लगी, आप वही कृष्णा हो, मैं वही राधा रानी हूँ, हाँ, और परंतु ये जगह वो नहीं है, तो आप यहाँ कुरुक्षेत्र में बहुत राज का वैभव में आप जो है दिख रहे हैं, आप हमारे वृंदावन गांव में आइए, वहां पे आइए। तो ये राधा रानी का निवेदन था। तो इस तरीके का बहुत भावुक जो है आनंद का भावुक का जो है भावना, केवल जो है भक्त जो बहुत आगे बढ़ चुके हैं भक्ति में वो समझ सकेंगे। तो हर साल हम इस कार्यक्रम का आयोजन करते हैं। विशेषकर पाश्चात्य राष्ट्रों में प्रभुपाद जी बोलते हैं कि हम लंदन में, सैन फ्रांसिस्को में, शिकागो में, फिलाडेल्फिया में, बफेलो में, मेलबर्न में, इस तरीके से कार्यक्रम का आयोजन कर रहे हैं। तो आप सबको धन्यवाद है। आप इस हमारे तत्व को समझिए। हमारे बहुत काफी सारे किताब हैं, लगभग पचहत्तर किताब हमने हैं, हमारे पास है अलग अलग तरीके के। आप सब पढ़े लिखे लड़का लड़कियां हैं, इसे पढ़िए, समझिए और इसे बहुत गंभीरता से लीजिए लीजिए और आपका जीवन सार्थक हो जाएगा। इतना अच्छा प्रभुपाद जी समझाते हुए रथ यात्रा का आयोजन में भाग लेकर सबको जो है दर्शन दिया उन्होंने और सबको भक्त बनने का, अपना जीवन सार्थक करने के लिए प्रभुपाद जी ने निवेदन किया।
तो आगे और दिन, दो दिन प्रभुपाद जी फिलाडेल्फिया में रुकेंगे। हाँ, आगे का जो दो दिन का जो, जो लीला श्रवण है हम अगले कार्यक्रम में उसका श्रवण करेंगे। तब तक के लिए सबको धन्यवाद। जय Srila Prabhupada. हरे कृष्णा।